डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, इस दुनिया में जितने भी जीव जंतुएं हैं, वस्तुएं हैं, वे सभी किसी न किसी रूप में एक दूसरे से जुड़े हैं। इसका एक अच्छा उदाहरण हमें इस स्टोरी में मिलता है। यह एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, तो आइए देखते हैं यह कौन सा चैप्टर है। ये Class 5 का हिंदी बुक है, Ch 11 है और इस चैप्टर का नाम है गौरैया की कहानी। तो गौरैया से संबंधित ये स्टोरी दिया हुआ है, तो इसको जानने के लिए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं इसमें क्या कहानी दिया हुआ है। हम अपने आंगन और अटारी पर गौरैया पंछी को देखते हैं। घर के पिछवाड़े की छोटी सी वाटिका में गौरैयों की चहचहाहट सुनते रहते हैं। यदि ये नहीं हो तो हम अकेलापन महसूस करते हैं। छोटी सी चिड़िया से घर आंगन गूंजता रहता है। आप अक्सर देखते हैं आंगन में या छत पे हो गया या कोई पेड़ है वहाँ पे, कोई बगीचा है वहाँ पे आप देखते हैं तो आपको छोटी सी चिड़िया जिसको गौरैया बोला जाता है उसकी आवाज़ आपको अक्सर सुनाई देगा, उसकी चहचहाहट सुनाई देगा। और हमें ऐसा लगता है कि उसकी चहचहाहट अगर हमें सुनाई ना दे तो अकेलापन सा महसूस होता है। गौरैया का जोड़ा एक वन में रहता था। उसने घास फूस जमा करके एक झाड़ी के पास घोंसला बनाया। दाना चुगते और गीत गाते हुए गौरैया के जोड़े ने उस छोटे से घोंसले में अंडे दिए। अब एक जोड़ा रहता था गौरैया का जो वन में रहता था, तो एक झाड़ी में उन लोगों ने घास फूस जमा करके अपना घोंसला बनाया। वे अक्सर स्वयं ही घोंसला बनाते हैं, दिन भर अपना दाना चुगते हैं, चहचहाते हैं। तो उसके चहचहाने को ही गीत कहा गया है। उसके चहचहाने की आवाज़ हमारे लिए गीत जैसा महसूस होता है। और फिर उस घोंसले में उसने अंडे भी दिए। एक दिन घास चरते चरते एक बैल झाड़ी के पास आ पहुंचा। गौरैये का जोड़ा दाना चुगने निकला हुआ था। बैल का एक पैर झाड़ी पर लग गया, घोंसला गिर पड़ा, गौरैये के अंडे फूट गए। बैल आसपास चरता रहा। एक दिन क्या हुआ कि एक बैल, जो कि यहाँ पे इस पिक्चर में दिया हुआ है, तो वो बैल जो है घास चरते चरते उस झाड़ी के पास आ पहुँचा जहाँ पे गौरैये ने घोंसला बनाया था। और चरते चरते उसका पैर उस झाड़ी में लग गया, जिससे कि घोंसला गिर गया और गौरैया का अंडा फूट गया। तो बैल को कुछ पता नहीं चला, वो चरता रहा। गौरैया का जोड़ा दाना चुगकर आया। दोनों ने अपने अंडों को ज़मीन पर पड़ा देखा। अंडे फूटे पड़े थे। दोनों बहुत दुखी हुए। दोनों की निगाह बैल पर पड़ी। वह घास चरने में मगन था। गौरैया के जोड़े को शक हुआ। दोनों बैल के पास आ गए। एक ने पूछा, बैल तुमने मेरे अंडे क्यों? अब उन लोग दाना चुगने के लिए गए हुए थे। जैसे ही वापस आते हैं क्या देखते हैं कि उसका घोंसला गिरा पड़ा हुआ है और अंडे भी फूटे हुए हैं। तो अपने अंडे को टूटे हुए देखकर काफ़ी दुखी हो जाते हैं। और वहाँ पे देखते हैं कि सामने में एक बैल चल रहा है। तो उन लोगों को लगा कि ज़रूर इस बैल ने ही तोड़ा होगा। तो दोनों बैल के पास जाते हैं और पूछते हैं कि तुमने मेरे अंडे क्यों फोड़े? तो फिर बैल वहाँ पे क्या जवाब दे रहा है? बैल ने उत्तर दिया, मैंने तुम्हारे अंडे जानबूझकर नहीं तोड़े, गोपालक ने मुझे घास खाने को नहीं, इसलिए घास खाने इस जंगल में आना पड़ा। मेरा पैर झाड़ी पर पड़ गया, इसलिए तुम्हारा घोंसला और अंडे दोनों टूट गए। अब बैल ने क्या बतलाया कि मैंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया, मैं चरते चरते मुझे पता नहीं चला, मेरा पैर जो है झाड़ी में सट गया और तुम्हारा घोंसला भी गिर गया और तुम्हारे अंडे भी टूट गए। तो इस तरह से जब जानबूझकर ऐसा नहीं किया है तो फिर चिड़िया उसे क्या बोले, तो फिर गौरैया ने सोचा कि यदि गोपालक ने बैल को रोज़ घास नहीं दी तो यहाँ तो यह रोज़ यहाँ चरने आएगा, उसके अंडे हर बार टूट जाया करेंगे। यह सोचकर उसने पूछा, यदि गोपालक तुम्हें रोज़ घास खाने को दे तो तुम मेरे अंडे नहीं फोड़ोगे? अब चिड़िया इस तरह से सोच के कि अगर इसको घास रोज़ाना नहीं मिलेगा तो ज़रूर ही यह यहाँ पे रोज़ चरने के लिए आएगा और हर बार हमारा अंडा तोड़ देगा। तो इसीलिए वो पूछ रहा है कि अगर तुमको गोपालक रोज़ घास खाने के लिए दे दे तो क्या तुम हमारे अंडे नहीं फोड़ोगे? तो बैल वहाँ पे जवाब दे रहा है कि अगर गोपालक मुझे घर पर ही घास देगा तो यहाँ चरने के लिए क्यों आऊँगा, कि मुझे अगर घास घर में मिल जाएगा तो मुझे यहाँ आने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा, तो इसीलिए तुम्हारे अंडे भी नहीं फूटेंगे। यह सुनकर गौरैया का जोड़ा वन के पास के गोपालक के निकट आया। अब गोपालक जहाँ रहता था तो चिड़िया वहाँ पे पहुँच गया। गौरैया ने पूछा, ओ गोपालक, तूने बैल को घास क्यों नहीं दी? तूने घास नहीं दी तो वह चरने के लिए वन में चला गया और मेरे अंडे फोड़ दिए। अब गोपालक को वो पूछ रहे हैं कि तुमने अपने बैल को घास क्यों नहीं दिया? अगर देते तो वो जंगल नहीं जाता चरने के लिए और मेरा अंडा नहीं फूटता। अब वो चरने के लिए जंगल गया और जिसके कारण मेरे अंडे को फोड़ दिया। तो फिर गोपालक क्या जवाब दे रहा है? तो गोपालक ने उत्तर, मैं बैल को घास कैसे देता, वह तो हरी ही नहीं हो पाई है। कि घास हरी नहीं हुई है तो मैं कैसे उसको घास काट के दूंगा। इस उत्तर से परेशान होकर गौरैये का जोड़ा घास के पास गया। अब इन लोग जो है जब इस तरह का जवाब गोपालक से मिला कि घास हरी नहीं हो पाई है तो फिर वे लोग दोनों घास के पास चले गए और गौरैये ने घास से कहा, तू हरी नहीं हुई है तो गोपालक ने अपने बैल को घास नहीं दी। घास न मिलने से वह जंगल में घास चरने चला आया। झाड़ी पर उसका पैर पड़ गया, मेरे अंडे फूट गए। घास वहाँ पे बतला रही है कि मैं कैसी हरी होती, जब तक बारिश नहीं होगी तब तक मैं हरी हो नहीं सकती हूँ, इसे मेरा क्या कसूर है। गौरैये के जोड़े ने इस स्थिति पर विचार किया, घास का कहना ठीक है, और वर्षा के जिम्मेवार तो इंद्र हैं। यह सोचकर दोनों इंद्र के पास पहुंच गए। अब गौरैये ने घास की बात को सुनकर सोच रहे हैं कि घास का कहना भी सही है, अगर वर्षा नहीं होगी तो घास हरी कैसे होगी, और इसलिए तो बारिश का जो भगवान है, इंद्र भगवान है, इसका मतलब उनकी जिम्मेवारी है, उनको बारिश करना चाहिए था, लेकिन वे बारिश क्यों नहीं किए। तो यह सोचकर दोनों इंद्र के पास पहुंच गए। वहाँ गौरैया जब पहुँचे तो नर गौरैया ने इंद्र भगवान से अपनी पूरी कहानी सुनाई, उनके साथ क्या क्या बीता कि पहले जो है गोपालक ने बैल को घास नहीं दिया तो बैल जंगल में चरने चला आया और वहाँ पे उसके अंडे फोड़ दिए। इस तरह से पूरा कहानी उसको बतलाया गया इंद्र भगवान को। तो इंद्र भगवान सुनकर क्या बोल रहे हैं, इंद्र ने एक क्षण सोचा और सुनने के बाद वो सोच रहे हैं, उसके बाद फिर जवाब दे रहे हैं, मैं वर्षा कैसे करता, मेढक तो टर्राए ही नहीं। अब यहाँ पे इंद्र जो है वो भी कुछ इसमें प्रॉब्लम अपना समस्या बतला रहे हैं कि मेढक टर्राए ही नहीं, इसीलिए मैंने बारिश नहीं किया।
तो गौरैया का जोड़ा दुखी मन से लौट पड़ा। अब उन लोग जो है जब ऐसा जवाब मिला तो उन लोग वहाँ से वापस चले आए। उन्हें लगा कि अब क्या किया जाए, उन लोग का मन तो काफ़ी दुखी था। फिर लौटने के समय वे नदी के किनारे पर रुके। नदी के किनारे रुके, दोनों ने अपनी चोंच में पानी भर लिया और फिर मेढक के सिर पर पानी उड़ेल दिया। पानी पड़ते ही मेढक टर्राने लगे। अब इसका क्या उपाय? तो उन लोगों को लगा कि चलो ऐसा करते हैं कि मेढक पर पानी डाल देते हैं। अगर मेढक पर पानी डाल दिया जाए तो उसे लगेगा कि बारिश आ गई है और वह टर्राने लगेंगे। तो अपने चोंच में पानी भर लेते हैं और मेढक के ऊपर डाल देते हैं, तो मेढक टर्राने लगता है। और मेढक का टरटराना सुनकर इंद्र को लगा कि वर्षा ऋतु आ गई। उन्होंने बादलों को जल बरसाने की आज्ञा दे दी। अब जब मेढक का टरटराने की आवाज़ सुनाई दिया तब इंद्र ने बादलों को आज्ञा दिया कि अब बारिश होनी चाहिए और बादल उमड़ने लगे, घुमड़ घुमड़ कर बरसने लगे। अब बारिश होने लगी, तेज बारिश होने लगी, वन हरा भरा हो गया। बारिश होने के बाद जंगल हरा भरा हो गया, घास भी हरी हो गई। गोपालक ने घास काटकर अपने बैल को दी, बैल का पेट भर गया। वह जंगल की झाड़ी के पास चरने नहीं गया। अब इस तरह से एक समस्या के कारण कई सारे समस्या का समाधान हो गया। अगर बारिश हो जाती तो ये समस्या नहीं होता। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि बारिश से कितनी सारी चीज़ें जुड़ी हुई है और अगर बारिश ना हो तो कितनी सारी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। इस तरह का इस कहानी से हम लोगों को सीखने के लिए मिल रहा है। तो यहाँ पे बारिश हुई और सारा काम जो है जिस प्रकार से होना चाहिए था सब अपने सिस्टम में चल पड़ा और किसी को भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। गौरैये के जोड़े की चिंता दूर हो गई, उनका चहचहाना और उड़ान भरना प्रसन्न भाव से होने लगा। अब उनके अंडे सुरक्षित हो गए थे। अब इतना सारा कुछ होने के बाद जब बारिश हो गई और सभी चीज़ें अपनी अपनी जगह पे व्यवस्थित हो गई, तब फिर गौरैये की चिंता दूर हो गई। वे खुशी खुशी चहचहाने लगे, उड़ान भरने लगे, प्रसन्न भाव से रहने लगे और उनके अंडे अब सुरक्षित हो गए थे। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। वन नंबर में यहाँ पे दिया हुआ है पढ़ें और समझें। यहाँ पे हिंदी शब्दार्थ दिया हुआ है, आप इसको पढ़कर याद कर लें। और टू नंबर में इन शब्दों का लिंग निर्णय करें, तो इसमें बतलाना है कि ये कौन सा स्त्रीलिंग है और कौन सा पुल्लिंग है। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें क्रिया के बारे में बतलाया गया है। निम्नलिखित वाक्यों से क्रिया छांट कर लिखें। इसमें क्रिया कौन सा है, यहाँ इस वाक्य में छांट कर बतलाना है कि क्रिया कौन सा है। क्वेश्चन नंबर फोर में सोचें और बतलाएं, तो ये इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। ये है Ch 11 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर टू में इन शब्दों का लिंग निर्णय करें। इसमें स्त्रीलिंग और पुल्लिंग बतलाया गया है, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको देखकर लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित वाक्यों से क्रिया छांट कर लिखें। तो यहाँ पे जो सेंटेंस दिया हुआ था उसमें जो क्रिया है उसको यहाँ पर लिख दिया। और क्वेश्चन नंबर फोर जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन आंसर है, गौरैया का चहचहाना कहाँ सुनाई पड़ता है? गौरैया का चहचहाना घर आंगन, अटारी, बगीचा आदि जगहों में सुनाई पड़ता है। गौरैया ने कहाँ अंडे दिए? गौरैया ने अपने घोंसले में अंडे दिए। अंडे कैसे फूट गए? एक दिन एक बैल घास चरते चरते झाड़ी के पास आ पहुंचा। बैल के पैर से लगकर घोंसला झाड़ी से नीचे गिर पड़ा और अंडे फूट गए।
बैल ने क्या जवाब दिया? बैल ने उत्तर दिया, मैंने तुम्हारे अंडे जानबूझकर नहीं तोड़े, गोपालक ने मुझे घास खाने नहीं दी थी, इसलिए मुझे जंगल में आना पड़ा। घास ने क्या कहा? घास ने कहा, मैं हरी कैसे होती, इस वर्ष तो वर्षा ही नहीं हुई है, मेरा क्या दोष है। इंद्र भगवान ने क्या बताया? इंद्र भगवान ने बताया, मैं वर्षा कैसे करता, मेढक तो टर्राए ही नहीं। गौरैया ने क्या किया? दोनों गौरैये ने अपनी चोंच में पानी भरकर मेढक के सिर पर उड़ेल दिया। पानी पड़ते ही मेढक टर्राने लगे। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।